नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगता स्वागत करती हूँ आपका हमारे आज के इस वीडियो में लैसे तो सरदर्द कहीं प्रकार का होता है लेकिन क्या कभी आपने एक क्लस्टर हैडेक के बारे में सुना है आज के इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि ये cluster headache आखिरकार होता क्या है और इसका इलाज और इसकी लक्षन क्या है आईए जानते हैं आज के इस वीडियो में मौसम के वदलने पर कई लोगों को सिर्दर्द की शिकायत होने लगती है जैसे ठंड से गर्मी आने पर गर्मी से बारिश या फिर ऐसे ही एक दूसरे मौसम का बदलना सिर्दर्द का कारण बनता है ये मौसम सिर्दर्द की लक्षन होते हैं मौसम के साथ साथ सिर्दर्द का प्रकार भी अलग-अलग होता है मौसम के अनुसार होने वाला सबसे सामान्य दर्ध होता है closer headache Experts का मानना है कि सरदर्ध की समस्या कई बार मौसम पर भी निलबर करती है और cluster स्रिदर्ध मौसम के बदलने पर होने वाला एक सामान्य बदल्त होता है तो चलिए बात करते हैं क्या वज़ा है मौसमी सरदर्थी एक्सपर्ट का मानना है कि मस्तिष्क में स्थित इंटर्नल क्लॉक स्कॉडियन रिदम को नियंतरित करता है हमारे इंटर्नल क्लॉक दिन में होने वाली रोशनी के प्रती समवेदन शील होता है और यह हमारी नीद के साइकल को नियंतरित करने मदद करता है नीद के इस साइकल के बिगड़ने या बदलने से मौसमी सिर्दर्थ होने की आशंका बढ़ जाती है क्लस्टर हीडेक सिर्दर्थ की काफी गंभीर समस्या होती है जो की internal clock के बदलने पर trigger होती है कई लोग दिन की इस रोशनी के प्रती काफी समय दिन शील होती है जो की किसी रोगी को इस थरह से प्रभावित करते हैं क्योंकि सिर्दर्द का दिन भी समान होने लगता है गर्मी के मौसम में सिर्दर्द की शिकायत माईग्रेन के रूप में बढ़ जाती है क्योंकि माईग्रेन के मरीज गर्मी के प्रती समवेदन शील होते हैं आखों के पीछे या सपास दर्द होना ये माईग्रेन से भी कहीं जादा अधिक पीड़ादायक हो सकता है दर्द की अवदी, आपका सिर्दर्द दिन में कई बार कुछ हफ्तों या महीनों के लिए हो सकता है जिसे cluster period कहते हैं, हर साल एक ही समय पर दर्द होना, हर साल सिर्दर्द समान महीने में उसी समय पर होता है, समय भी होता है एक ही, दो पहर एक दो, एक से तीन और रात नौ दाइरी में नोट करते जाएं, इससे आपको इस बात का पता चल जाएगा कि आपका सिर्दर्द मौसमी है या नहीं और इससे अब बचने में आपको मदद मिलेगी, अपने सिर्दर्द का जो भी मौसम है उस दोरान इसके trigger से बचने की कोशिश करें, इसमें भोजन, धूमरपान, शराब, नीद पूरी ना होने जैसे trigger शामिल है, एलर्जी की प्रकार के अनुसार घर के बाहर की गति विद्यो पर रोक लगा ले, धूल और फफूंद आदी के समपर्क मिजाने से बचने की कोशिश करें तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ, आपको हमारा ये वीडियो पसंद जलूर आया होगा हमें कमेंट में जलूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसे लगा, वीडियो को लाइकें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले